नमस्कार दोस्तों टोटके मंत्रा यूटूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वाकत है दोस्तों आजगा जो टोपिक है उन लोगों के लिए है जो लोग अपने दुश्मन को लेकर बहुत प्रेशान हो चुकी है यदि आप अपने दुश्मन को रास्ते से हटाना चाहते हैं तो आपको काजज पर नाम लिख कर अपने दुश्मन को अपने रास्ते से हटा सकते हैं हमेशा हमेशा के लिए तो दोस्तो उसके लिए आपको करना क्या है एक आपको प्लेन कागज लेना है एक काची माटी का एक छोटा सा बरतन लेना है आपको एक मोली और एक लोंग यह टोटका इतना कारेगार टोटका है यह अजमाया हुआ टोटका है दोस्तों यदि आप अपने दुश्मन को हमेशा हमेशा के लिए रास्ते से हटाना चाहते हैं यह तोटका बहुत आसान तरीके से आप अपने दुश्मन को रास्ते से हटा सकते हैं तो दोस्तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जुरूर कर दे जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे हैं तो दोस्तो आपको करना क्या है किसी भी दिन जैसे कि आपका दुश्मन आज के समय में आपको दुश्मन आपको दिखा तो आपको जाहिर है कि आपको दिखते ही आपको गुसा जुरूर आया होगा लेकिन आपको कुछ नहीं करना घर पर आने के बाद में एक प्लेन कागिज लेना है प्लेन कागिज के उपर उसका नाम लिख देना है जैसे की विजे और नीचे उसकी उम्र लिख देना और यहां पर आपको करना क्या है त्री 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 तीन बार आपको त्री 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 लिखना है फिर उसके बाद में आपको इसको फोल्ड कर लें सिरफ फोल्ड करने के बाद में इसको अपने मौली की साहिता से इसको उपर लपेट दें उर जैसे आप इसको लपेट देंगे अपने राइट हैंड में इसको पकड़ कर एक मंतर चुझ बोल दें मंतर है ओम कामनी शामनी सवाहा ओम कामनी शामनी सवाहा इस परकार से मंतर आपको एक ़्यावन बार बोलना है जैसे मंत्रा आपका पूरा हो जाएगा उसमें एक लोंग एक साबुत लोंग इसी परकार से इसको अंदर डाल दें और डालने के बाद में इसको जला दें जैसे ये जल जाएगा तो इसको लिजा कर समसान गाट के अंदर कहीं भी इसको थोड़ा सा खड़ा खोद कर दबा द करने से आपका दुश्मन रास्ते से हमेशा हमेशा के लिए हट जाएगा दोस्तों निर्दोष इंसान के उपर बिल्कुल मत करना और जादा जानकारी के लिए सक्रीन पर देगे नंबर पर संपर्क करें धन्यवाद दोस्तों